दोस्तों कैसे हैं आप सब? दोस्तों आज की मेरी वीडियो वाहन जो हमारे vehicle होते हैं उसकी डिटेल के बारे में कि गाड़ी का नंबर डाल के उसके मालिक की जानकारी कैसे हासिल करें। तो उसके लिए चलते हैं, प्ले स्टोर में चलते हैं। ये आप प्ले स्टोर खोलेंगे, यहाँ पे सर्च बार में डालेंगे vehicle ओनर डिटेल। ये मैंने पहले से डाल रखा था, इसको सिलेक्ट कर लेंगे। ये एक दो तीन चार चौथे नंबर पे है ये vehicle ओनर डिटेल इंडिया, इसको सिलेक्ट कर लेंगे। ये मैंने कर रखा था पहले, तो इसको मैं ये मैंने कर रखा है। ये यहाँ अपडेट मांग रहा है तो इसको हम बैक चले जाएंगे, यहाँ से ले लेंगे। तो ये मैंने ओपन कर लिया है। हम सिंपली क्या करेंगे, यहाँ पे गाड़ी का नंबर डालेंगे, जैसे कि यूपी, कोई भी नंबर, जो भी गाड़ी का नंबर हो आप डाल सकते हैं। ये मैं डाल रहा हूँ यूपी पंद्रह बीपी सत्तर उनतीस, ये नंबर आप डालेंगे। नंबर डालने के बाद आप सर्च पर क्लिक कर देंगे। सर्च पर क्लिक करने के बाद ये डिटेल आ जाएगी। Owner name Meenu, registration number ये हो गया, registration authority Meerut RTO Uttar Pradesh, ये पूरी डिटेल आ जाएगी। ये देखिए, रजिस्ट्रेशन डेट तीन दिसंबर है, vehicle एज पाँच साल आठ महीने एक दिन हो चुका, ठीक है। Maruti Suzuki India limited Alto standard है, fuel type petrol, chassis, engine number, fitness up to insurance, ये सारी डिटेल आ जाएगी। तो सिंपली आप जिस भी गाड़ी का आपको डिटेल जाननी है, जिस भी गाड़ी की आपको डिटेल जाननी है, आप यहाँ पे डाल देंगे। चलो मैं एक और डाल देता हूँ, यूपी पंद्रह बीपी, इसको पीपी ना करके इसको करते हैं ए ए कर देते हैं और नंबर डाल देते हैं कुछ भी, बारह तेरह ऐसे ही डाल दिया। इसको क्लोज कर देंगे। ये कोई नंबर नहीं था। चलो बैक चलते हैं। यूपी पंद्रह ए एस चौदह बारह, सर्च कर देंगे। ये ये है जी owner name Arif, registration number ये हो गया, मेरठ आरटीओ उत्तर प्रदेश। ये हीरो होंडा मोटरसाइकिल है, पैशन प्रो। ये सब इसमें पता चल जाता है। तो आप अगर किसी भी गाड़ी की डिटेल जानना चाहते हैं तो आप इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल करें और जैसे मैंने बताया यहाँ पे सिंपली यहाँ पे गाड़ी का नंबर डालें और सर्च कर लें और ये इस तरीके से आपको गाड़ी की पूरी डिटेल मिल जाएगी, पूरी की पूरी डिटेल आपको मिल जाएगी। और इसमें एक ऑप्शन दे रखा है, ये काफ़ी ऑप्शन है इसमें तो दे रखा है लोन कैलकुलेटर का दे रखा है, इसको भी आप कर सकते हैं। जैसे लोन अमाउंट आपका दस हज़ार है, इंटरेस्ट रेट यही है, यही डाल देता हूँ। और आप इसे रख रहे हैं बारह महीने के लिए, दस हज़ार का लोन है, इंटरेस्ट रेट साढ़े नौ परसेंट का है और आप बारह महीने के लिए कर रहे हैं तो आपको क्या ईएमआई, आपकी मंथली ईएमआई पड़ेगी आठ सौ छिहत्तर रुपये। और ये आपको अतिरिक्त जो देने पड़ेंगे दस हज़ार पाँच सौ बाईस रुपये देने पड़ेंगे एक साल में। एक इसमें ये भी आप कैलकुलेट कर सकते हैं, ये इसमें ऑप्शन दिया हुआ है। तो बस दोस्तों इस वीडियो में इतना ही था। अगर आपको वीडियो वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, और अगर आपको, मैं जैसा हर बार कहता हूँ, अगर आपको ऐसा लगता है कि वीडियो को हम किसी और के साथ शेयर कर सकते हैं तो आप बिल्कुल इसको शेयर कर सकते हैं। तो वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।